हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो ज्योग्राफी स्टार्ट किए हुए काफ़ी टाइम हो गया है, अभी भी वक्त है, स्टार्ट हो जाइए साथ में ही, ताकि ज्योग्राफी क्या ये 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 हम समझते चलें, ठीक है। स्टार्टिंग की है तो देखिए, जब हम कोई चीज़ की स्टार्ट करते हैं तो वो हमारा बेस होता है, और जब तक हमारा बेस मजबूत नहीं होता तब तक हमारा ऊपर का जो मकान है <laughs> वो कंप्लीट नहीं होता। जैसे कि नींव, नींव डलती है, कोई भी घर बनता है तो वो नींव डलेगी, तो नींव पे ही कोई मकान की जो स्ट्रांगनेस है वो डिपेंड करती है। सेम तरीका यही है कि ज्योग्राफी की अगर बेस आपका सही नहीं है तो ऊपर जो आप पढ़ते जाओगे उसका कोई मतलब नहीं निकलेगा। अगर आपको यही नहीं पता है कि ट्रॉपिकल रीजन क्या है तो आपको ये सब चीज़ें समझ में नहीं आएगी। इसलिए अभी स्टार्ट कर चुकी हूँ मैं, काफ़ी मैंने पढ़ा दिया है, इलेवेंथ की एक बुक कंप्लीट हो गई है, मतलब ज्योग्राफी का पीजी यूजी सब कंप्लीट करेंगे, साथ में बने रहिए बस और स्पॉट करते रहिए, सब्सक्राइब करिए चैनल, अपने दोस्तों से भी करवाइए ताकि नॉलेज उनका भी गेन हो। ये जो यहाँ हम प्रोसेस समझते हैं तो ज्योग्राफी वाले स्टूडेंट्स के लिए तो बेनिफिट होता ही होता है, साथ साथ में और किसके लिए, जो कॉम्पिटिटिव लेवल पे जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं ना, उनके लिए भी ये बहुत बेनिफिशियल रहेगा। तो अच्छा है, जल्दी से आ जाइए, स्टार्ट करते हैं हम अपना चैप्टर। तो क्या था देखिए, हमने एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल के बारे में पढ़ लिया था। क्या extra tropical? Extra tropical cyclone के बारे में, साइक्लोन के बारे में हमने पढ़ लिया था, इसके बारे में पढ़ लिया, अब हम इसके बारे में पढ़ लेंगे, <laughs> ठीक है। तो पार्ट कर दो, दो पार्ट हो गए, एक एक्स्ट्रा tropical cyclone हो गया और एक, एक क्या हो गया, tropical cyclone हो गया। अब देखिए tropical cyclone की पहले तो हम सिचुएशन देखते हैं कहाँ बनते हैं। थोड़ा सा हो जाने दो, हो गया ना तो हो जाने दो, अब सही होगा भी नहीं, एक बार में बन जाता तो बन जाता है। ट्रॉपिकल रीजन कहाँ तक होता है, two thirty, two twenty three and half degree, मतलब कैंसर, नीचे twenty three and half degree Capricorn, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, ये रीजन क्या है, ट्रॉपिकल रीजन है, क्या है, ट्रॉपिकल रीजन है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, ज़ीरो डिग्री से फाइव डिग्री तक विंड का मोशन नहीं होता, विंड वहाँ नहीं होती, जस्ट एयर होती है, क्योंकि यहाँ पे ये जो हीट ज़्यादा इंसोलेशन होती है, इंसोलेशन यहाँ पे क्या होती है सबसे ज़्यादा, ठीक है? तो यहाँ पे एरिया कैसा है? एकदम काम एरिया है। कैसा? काम एरिया है। तो आपको ट्रॉपिकल की सिचुएशन पता चल गई। और एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल में हमने पढ़ा था कि वो मिड लैटिट्यूड मतलब मिड लैटिट्यूड मतलब वो ट्रॉपिकल से ऊपर सब ट्रॉपिकल पार्ट में 30 डिग्री का जो पार्ट है वहाँ पे ये बनते हैं एक्स्ट्रा tropical cyclone. और यहाँ पे क्या बनते हैं हमारे ट्रॉपिकल भाई साहब, ठीक है। इंसान नहीं है, जानवर भी नहीं है, जानवर नहीं, जानवर भी नहीं कहते क्योंकि आजकल तो इंसान भी जानवर जैसे ही हैं। तो ये एक महाराज हैं, ठीक है, जो क्या करते हैं, तबाही मचाते हैं। क्या बोला मैंने? डिस्ट्रक्टिव होते हैं, बहुत डिस्ट्रक्टिव, तबाही मचाने वाले होते हैं ये भाई साहब। भाई साहब नहीं, भगवान जी, इनको गुस्सा आ जाता ना तो कहर बरसाते हैं अपना। तो देखिए अब क्या सिस्टम क्या होता है, देखिए विंड चलती है, है ना, ऐसे मूव होती है, फिर ऐसे करके ऐसे मूव होती है, ये सेल में मूव होती रहती है विंड, है ना, वापस ऐसे ये सेल्स में मूव होती रहती है। तो यहाँ पे विंड कैसे चलती है? ऐसे चलती है। अब एक चीज़ जो हमने एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल में पढ़ा था, वो क्या पढ़ा था हमने कि वो फ्रंट से बनते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। ये क्या होते हैं, किसके कारण बनते हैं? एयर विंड के कारण बनते हैं। यहाँ से क्या होगी, एयर ऊपर उठेगी। हम इस डायग्राम में देखते हैं, ये मान के चलिए हमारा, ठीक है, इक्वेटर। तो यहाँ से इंसुलेशन ज़्यादा आती है, जिस करके एयर क्या होती है, ऊपर उठती जाती है, ऊपर उठेगी एयर। और रोटेशन किस लिए हो रहा है इसका, कोरियोलिस फोर्स के कारण। किसके कारण? कोरियोलिस फोर्स के कारण क्या हो रहा है, इनका रोटेशन हो रहा है, डाइवर्स हो रही है, हो रही है डाइवर्स। लेकिन फिर ये क्या करती है, वापस नीचे आती है, ठीक है, ऐसे वापस नीचे आती है और वापस ऐसे मूव करती है। तो ये इनका एक क्या होता है, सर्कल होता है। सेम यहाँ भी ऐसा ही होगा, यहाँ भी बना के ही बताते हैं। देखिए यहाँ से भी ये वापस आती है नीचे, क्योंकि क्या ऊपर जाने के बाद इनके अंदर क्या आ जाएगा, मॉइस्चर आ जाएगा, ठीक है। फिर ये वापस हैवी होकर नीचे आ जाएगी, ठीक है, ये क्लाउड बना रही है, ठीक है, निम्बस एंड क्यूमुलस क्लाउड बनाती है। निम्बस क्लाउड कैसे होते हैं, डार्क ब्लैक कलर के जो क्लाउड्स होते हैं वो कैसे, कौन से होते हैं, निम्बस क्लाउड होते हैं, ठीक है। तो बारिश करते हैं ज़्यादा, और ये ये नीचे आती है तो यहाँ बारिश हो जाती है, फिर ये विंड वापस ऐसे मूव करने लग जाती है, ये वापस ऊपर उठ जाती है, ये इनका यहाँ सर्किल है। तो अपन ने ये तो जनरल सर्कुलेशन ऑफ एटमॉस्फेरिक तो अपन ने पढ़ लिया था, ये वही सर्किल है। अब अपन प्रोसेस देख रहे हैं किसकी, साइक्लोन की। कौन से साइक्लोन की, tropical cyclone की हम प्रोसेस देख रहे हैं। तो ये आई कह, किसको कहेंगे, साइक्लोन के बीच का जो एरिया जहाँ से साइक्लोन ऐसे उठेगा वो आई है, और यहाँ पे बहुत काम होता है क्योंकि यहाँ पे क्या है, विंड ऊपर जा रही है, ठीक है, वापस फिर नीचे आती है। ये इनका क्या रहता है, सिस्टम रहता है। अब ये देखिए ये नीचे आ रही है, जब कोरियोलिस फोर्स इधर आएगी तो ये बैंड हो जा रही है, ठीक है। और क्या करती है ये, यहाँ पे रेन बैंड इनसे क्या होते हैं, रेडिएट हो जाते हैं, ठीक है, रिफ्लेक्ट हो जाते हैं। जो ये रेन बैंड रिफ्लेक्ट होते हैं इन पे भी कुछ एयर होगी, वो एयर कैसी होगी, मॉइस्चर एयर होगी, और क्या बना रही है वो वहाँ पे, क्लाउड बना रही है, रेन कर रही है। तो ये जो रेन होगी वो बहुत भयंकर रेन होगी। अब चलिए देखते हैं, थोड़ा पढ़ लेते हैं। Tropical cyclones are violent storms that originated over ocean in tropical areas and move over the coastal areas, bringing about large scale destruction caused by violent winds. किसके कारण उत्पन्न होते हैं? वायलेंट विंड के कारण। किसके कारण? किसके कारण एग्जर्ट होते हैं ये? वायलेंट विंड के कारण। और वो किससे होते थे? फ्रंट के कारण। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, भयंकर हवाएं चलती है और हवाएं कितनी, 250 किलोमीटर पर आवर चलती हैं। तो देख लीजिए क्या रेशियो है, है ना, किस स्पीड में चलेगी, जिसके कारण क्या होता है, यहाँ भयंकर तूफान उठता है। और तूफान उठने के बाद क्या होता है, जो कॉस्ट एरियाज है वहाँ पे भयंकर तरीके से तबाही मचाते हैं, डिस्ट्रक्शन कर देते हैं वहाँ पे। अब हम देखते हैं एक चीज़, ये हमारा अमेरिका है नॉर्थ, ये हमारा साउथ अमेरिका है, ये ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके यहाँ पे इंडिया बना देते ना, इसलिए बन जाएगा वो, थोड़ा सा बन जाए ना, बन गया होगा, समझ में आ रहा होगा इंडिया, है ना, बन गया, ठीक है। यहाँ पे म्यांमार और ये बना देते हैं, ठीक है, मान लो ना क्या जाता है, ये भाई साहब ऐसे कैसे बन गए। ये हमारा यूरोप एंड एशिया है और ये हमारा क्या है, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कौन सा है, अंटार्कटिका, ठीक है, सॉरी अटलांटिक, क्या है यहाँ पे, अटलांटिक, टिक, ठीक है। अंटार्कटिका तो नीचे आता है ना ये वाला अंटार्कटिका, और ये आर्कटिक यहाँ पे, ठीक है। और इंडियन ओशन यहाँ है, इंडियन ओशन, और पैसिफिक यहाँ मान के चलिए पैसिफिक, और वेस्टर्न पैसिफिक कहाँ है, यहाँ वेस्टर्न पैसिफिक। अब देखिए एक चीज़ मैंने बताई थी, ये साइक्लोन कहाँ बनेंगे, ओनली ओशंस में बनेंगे। कहाँ बनेंगे, ओनली ओशंस में बनेंगे, इसलिए मैंने आपको ओशंस बताया है, ठीक है। एकदम साइड से रब कर देती हूँ ना, शिट वो भी कर दिया।
इसके अंदर सीखेंगे अब। यहाँ क्या बताया था मैंने, वेस्टर्न पैसिफिक। तो यहाँ पे जब क्या होता है, क्या होता है, साइक्लोन बनते हैं। जब इंडियन ओशन में साइक्लोन बनेगा तो ये यहाँ पे ऐसे ऐसे बनेगा, बनेगा। और यहाँ पे क्या है, सरफेस एरिया है, तो सरफेस एरिया यहाँ होने के कारण यह ये क्या हो गए, हीट ज़्यादा होगी तो लो प्रेशर बनेगा, और लो प्रेशर से यहाँ क्या है, टेम्परेचर कम तो हाई प्रेशर बनेगा। तो यहाँ पे जो विंड चलेगी बहुत तेज वाली, जो वेलोसिटी उनकी बहुत ज़्यादा होगी, मैंने बताई है 250 किलोमीटर से लेके 500 किलोमीटर पर आवर तक चलती है, ठीक है। यहाँ वेग हवा का जो वेलोसिटी है वो यहाँ पे चलता है। तो इस कारण क्या होता है, यहाँ पे ये बहुत भयंकर तरीके से ब्लास्ट होती है और यहाँ का जो एरिया है यहाँ पे ज़्यादा क्या आते हैं, साइक्लोन आते हैं। अपन ने देखा इस एरिया के अकॉर्डिंग इस एरिया में क्या ज़्यादा साइक्लोन आते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है और यहाँ पे ऐसे साइक्लोन इंडियन ओशन में बनता है। तो यहाँ पे जो प्रेशर क्या है, हाई रहता है और यहाँ पे लो। इसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो यहाँ टेम्परेचर कैसा होगा, हाई होगा तो वहाँ पे लो होगा, क्योंकि जो सरफेस है वो क्या होता है, जल्दी जल्दी गर्म होता है, जल्दी जल्दी ठंडा हो जाता है। तो इस कारण हमने देखा कि विंड कैसे चलती है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ ऐसे चलती है। तो इन विंड में साथ में क्या है, तबाही है, साथ में पानी है इंडियन ओशन का, ठीक है। इंडियन ओशन का क्या है, पानी। इतना समझ में आया होगा कि कहाँ बनते हैं, अलग-अलग जगह पे बनेंगे साइक्लोन। ज़रूरी नहीं ये एक ही साइक्लोन सब जगह तबाही मचाएगा, नहीं। जो इंडियन ओशन का साइक्लोन है वो यहाँ के आसपास क्षेत्र में, और जो वेस्टर्न पैसिफिक है वो यहाँ, यहाँ और ऑस्ट्रेलिया के इस साइड में, ठीक है, और एशिया के इस साइड में, जापान और इस साइड में। देखिए आगे ये कहता है कि जो इंडियन ओशन है, इंडियन ओशन में तो अपन ने इसको क्या कह दिया, इंडियन ओशन में साइक्लोन, साइक्लोन्स, ठीक है। यहाँ पे क्या कह देते हैं, हरिकेन्स, ठीक है। और यहाँ वेस्ट ऑस्ट्रेलिया में क्या कह देते हैं इसको, वेस्ट ऑस्ट्रेलिया में कह देते हैं विली विलीज, विली विलीज, ठीक है। और वेस्टर्न जो पैसिफिक है इसमें क्या कह देते हैं इसको, टाइफून्स, टाइफून्स, ठीक है। ये नाम ध्यान रखिएगा। इंडियन ओशन में साइक्लोन्स, अटलांटिक में हरिकेन्स, विली विली वेस्ट ऑस्ट्रेलिया में कहते हैं इसको, मतलब यहाँ पे जो आएगा, ठीक है, पैसिफिक और अटलांटिक और इधर साइड में जो आएगा तो वहाँ पे इसको क्या कहते देंगे, वेस्ट ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के साइड विली विलीज कह देंगे। और वेस्टर्न पैसिफिक को इसमें जब यहाँ आएगा तो उसको क्या कह देंगे, टाइफून्स। ये सारे साइक्लोन के नाम हैं अलग-अलग जगह पे, जैसे एयर को जो हमने लोकल विंड पढ़ी थी उनको अलग-अलग नाम दे रखे हैं, वैसे इनको भी अलग-अलग नाम दिया गया है।
आगे पढ़िए ये क्या कहता है। तो यहाँ जब विंड पहुँचती है कोस्ट पे तो वो क्या करती है, वॉयलेट विंड होती है, हैवी रेनफॉल करती है। ये समझ में आया? मैं रब कर देती हूँ, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। अगर किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो वो ले सकते हैं। क्या क्या करेगी ये स्टॉर्म, कैसी होती है? वायलेंट विंड। फिर सेकंड की बात करें हम तो ये क्या करती है? हैवी रेनफॉल करती है, हैवी रेनफॉल। और क्या कर देंगी? सर्जेस कर देंगी, जो कॉस्ट एरिया होता है ना उनको क्या कर देगी? पानी से भर देगी। ये क्या ये करेगी, ये कौन? जो tropical cyclone आएगा वो ये सब करेगा, ठीक है। मतलब इसको कह सकते हैं हम, ये क्या है? डिवास्टेटिंग है। क्या? Devastating natural process, devastating natural, ठीक है। मतलब बहुत विध्वंसक क्या है? नेचुरल कैलामिटीज है, आपदा है, नेचुरल कैलामिटीज, ठीक है। कौन है? tropical cyclone. कौन है? tropical cyclone. आगे ये कहता है tropical cyclones originated and intensified over warm tropical ocean. कहाँ? वार्म ट्रॉपिकल ओशन पे होगा। अब देखिए जैसे अपन ने पढ़े थे यहाँ बीच के ओशंस हैं तो वहाँ पे गर्मी ज़्यादा है, ठीक है। अपना जो इंडिया है, एक मिनट मैं देख लेती हूँ दिख रहा है कि यहाँ तक कोई है नहीं ना बताने के लिए अभी। हम्म, नहीं दिख रहा, कम दिख रहा है, तो नीचे ही बना लेंगे। देखिए जो हमारा इंडिया है, ठीक है, हमें पता है कर्क रेखा यहाँ से गुजरती है, जो कैंसर है वो यहाँ से गुजरती है, एट्थ स्टेट ऑफ इंडिया से यहाँ से जाती है। तो अपन कैंसर को क्या twenty three and half degree मानते हैं, मानते क्या है ही, ठीक है। तो ये ट्रॉपिकल से ये ट्रॉपिकल हो गया, तो इस एरिया में आता है, तो इस इस बेल्ट पे क्या आएगा? साइक्लोन आएगा। जो अपन ने अभी देखे थे उस जीरो से ट्वेंटी थ्री डिग्री ऊपर और ट्वेंटी थ्री एंड हाफ नीचे साउथ एंड नॉर्थ में यहाँ आएगा ये साइक्लोन। और क्या करता है ये, कंडीशंस इसकी क्या क्या होती है आने की। एक तो होता है कि टेम्परेचर क्या होना चाहिए, कंडीशंस लिखते हैं इसकी। कंडीशंस, एक number higher temperature, temperature higher than Temperature higher than 27 degree Celsius. कितना होना चाहिए? 27 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर होगा तभी तो वो वार्म एयर ऊपर उठेगी ना। तो इस वजह से कितना कंडीशन, पहली कंडीशन क्या होगी? Temperature higher than 27 degree and half. और क्या होना चाहिए? अगर कोरियोलिस फोर्स नहीं होगा तो प्रेजेंस ऑफ लिख देते हैं, प्रेजेंस ऑफ कोरियोलिस फोर्स। तो अगर कोरियोलिस फोर्स नहीं होगा तो एयर क्या होगी? सीधी सीधी मूव होगी, कोई भी एयर में क्या नहीं होगा, बेल्ट नहीं बनेंगे, बेल्ट नहीं बनेंगे तो मतलब क्लाइमेट की प्रोसेस ही नहीं होगी अगर कोरियोलिस फोर्स नहीं होता है। इसलिए कोरियोलिस फोर्स को माइंड में रखिए, ये फोर्स है क्या, क्या रोटेशन से इसमें जो विंड का मूवमेंट होता है वो क्या है, कोरियोलिस फोर्स है। थर्ड नंबर पे अगर हम बात करें तो क्या है, small variation in vertical wind. क्या? Small variation in vertical wind. अब मतलब क्या है इसका कि ऊंचाई पे जब जाते हैं जो वर्टिकल विंड्स हैं, है ना, इनका वेरिएशन क्या है, स्मॉल। अगर ये विंड ऐसे चल रही है तो यहाँ पे जो ये क्लाउड बना रही है तो ये क्लाउड को लेके उठ जाएगी, तो यहाँ पे बारिश वगैरह तो होगी नहीं, है ना। तो यही होता है कि जब ये अगर वेरिएशन यहाँ पे ज़्यादा हो, वर्टिकल विंड्स क्या हो, ज़्यादा हो यहाँ पे ऊंचाई पे, तो वो विंड्स क्या करेगी, ऊपर बनने वाले क्लाउड्स को क्या करेगी, आगे ढकेल देगी, अपने साथ आगे ले जाएगी, ठीक है। इसलिए क्या कहा है इसने, स्मॉल वेरिएशन ऑफ विंड, किसमें, वर्टिकल विंड्स में। फिर फोर्थ नंबर है कि pre existing weak low pressure area चाहिए। क्या चाहिए, low pressure area, low pressure area, जहाँ पे क्या हो, ऑलरेडी साइक्लोन बनते हों, लो लेवल साइक्लोनिक कह सकते हैं, लो लेवल साइक्लोनिक रीजन, ठीक है। तो ये इसका यहाँ पे क्या होगा, लो लेवल पे साइक्लोन बनेगा, फिर जब वो ऊपर जाएगा, किसके कारण, वॉयलेट विंड्स के कारण जब ऊपर जाएगा तब ये क्या होगा, एक सर्कुलेशन बनेगा, ठीक है। तो low level cyclonic circulation, circulation, ये फोर कंडीशन हो गई। अगर हम फिफ्थ की बात करें तो फिफ्थ आप क्या कंडीशन लिख सकते हो कि ऊपर क्या हो रहा है, डाइवर्जेंस नहीं होगा तो वो एयर वापस नीचे नहीं आएगी, एयर नीचे नहीं आएगी तो यहाँ बारिश नहीं होगी, यहाँ बारिश नहीं होगी तो ये जनरल जो सर्कुलेशन वो इफेक्ट ही नहीं होगा। तो हम फिफ्थ नंबर पे कह सकते हैं डाइवर्जेंस, ठीक है, डाइवर्जेंस कह सकते हैं हम। और above the sea level system, ठीक है, यहाँ से सी लेवल सिस्टम के ऊपर से डाइवर्जेंस का सिस्टम, ठीक है। ये कंडीशन समझ में आई होगी अच्छे तरीके से। अब आगे बात करते हैं, the energy of that intensifies the storm comes from the condensation process in the towering cumulonimbus clouds surrounding the centre of the storm. अब देखिए यहाँ बात करते हैं, ये देखिए विंड ऊपर जा रही है, ऐसे ऐसे विंड ऊपर जा रही है, ठीक है। ये क्या है, इंटेंसिफाई विंड्स हैं, क्या है, कंडेंस हो रहा है यहाँ पे, कंडेंस हो रहा है, जा रही है ना ऊपर एक साथ, तो कंडेंसेशन हो रहा है यहाँ पे, तो ये कंडेंसेंस की प्रोसेस होगी जिससे क्या होगी, विंड ऊपर जाएगी, ठीक है, यही इसने बताया। और फिर क्या, क्या नीचे आके क्या बनाएगी, क्यूमुलस और निम्बस क्लाउड बना देगी, ठीक है। Surrounding the centre of the storm, और कहाँ से, स्टॉर्म के सेंटर से ये निकलती है, ठीक है। ये देखिए यहीं से जा रही है, और बीच का जो है एरिया, यहाँ पे जो वार्म एयर है, वार्म एयर है वो क्या हो रही है, सबसीड हो रही है वापस, ठीक है। जो ये प्रोसेस होगी, मैंने क्या बताया था, साइक्लोन कब आएगा, जब बहुत अलग-अलग टाइप के जो लैप्स रेट हमने देखी थी, लेटेंट हीट, क्या लेटेंट हीट हमने एक चीज़ पढ़ी थी, जो लेटेंट हीट है यहाँ की वो वापस यहाँ नीचे आएगी, ठीक है, जिससे सरफेस क्या होगा, गर्म होगा यहाँ पे, और अपोजिट जो प्रोसेस बनेगी। फिर क्या कहता है, with continuous supply of moisture from the sea, और ये जो हीट है ऊपर जा, सॉरी विंड है जो ऊपर जा रही है, वो क्या करेगी, मॉइस्चर सप्लाई करती है सी सरफेस को, ठीक है। फिर कहता है ये the storm is further strengthened and on reaching the land the moisture supply is cut off and the storm dissipates. और जैसे ही ये स्टॉर्म क्या करता है, कहाँ पहुँचता है, सरफेस पे पहुँचता है, तो यहाँ तबाही तो मचाएगा, तो फिर भाई साहब को ख़त्म तो होना ही है। इसका तो, अ, मर-, काम ही ये था कि कहीं तबाही मचानी है और फिर चाहे हमें कुछ भी हो, है ना, फिर ख़त्म हो जाती है। तो मतलब से, अ, सरफेस पे आती है, जैसे ही लैंड से जुड़ती है ये, तो ये क्या होती है, ख़त्म हो जाती है, डिसिपेट हो जाती है। फिर ये कहता है the place where a tropical cyclone crosses the coast is called the landfall of the cyclone. और क्या कहता है कि the cyclones which cross 20 degree north latitude generally recur and they are अब देखिए कंडीशन समझ में आई, एक बार फिर देख लीजिए। टेम्परेचर हायर होना चाहिए किससे, 27 डिग्री सेल्सियस से। प्रेजेंस होनी चाहिए किसकी, कोरियोलिस फोर्स की। स्मॉल वेरिएशन होना चाहिए। वर्टिकली जो विंड है हमारी, अगर वो वर्टिकली विंड चलती जाएगी चलती जाएगी तो क्या करेगी वो वहाँ से क्लाउड ले, क्लाउड को आगे ढकेल देगी, तो बारिश वगैरह नहीं हो पाएगी। लो प्रेशर होना चाहिए तभी तो यहाँ पे हाई प्रेशर से विंड नीचे आएगी ना। ये देखिए विंड नीचे आ रही है, और ये तो क्या है, एयर है, वाटर वेपर है। जो ये है वो वाटर वेपर है, क्योंकि यहाँ पे अपन ने कहा कि सी सरफेस से ही ये साइक्लोन बनेगा, तो यहाँ से वाटर वेपर ऊपर जा रही है और कंडेंस होके जो एयर नीचे आ रही है वो क्या है, डेंस एयर है। डाइवर्जेंस ऊपर जा रही है तो जाते जाते इनके अंदर मॉइस्चर हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगी फिर, डाइवर्जेंस हो जाएगी। अब हम इंडिया को लेकर समझते हैं इस चीज़ को। आगे जो इसने बताया है कि ये इंडिया है, ये ट्रॉपिकल इतना तो नहीं है पर मान लो इतना है, ठीक है, ये बांग्लादेश और म्यांमार की साइड है। तो क्या कहता है ये, जब यहाँ अपन मानते हैं 23 एंड हाफ और यहाँ मानते हैं 20 डिग्री सेल्सियस, जब ये 20 डिग्री नॉर्थ से, सेल्सियस नहीं लैटिट्यूड, तो जब ये ऊपर जाता है इससे तो क्या हो जाता है, ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव हो जाता है, बहुत भयानक क्या हो जाता है, डिस्ट्रक्टिव हो जाता है। और जब ये साइक्लोन यहाँ पे पहुँचता है तो इसको क्या कहते हैं, लैंडफॉल ऑफ साइक्लोन। क्या कहते हैं, लैंडफॉल ऑफ साइक्लोन। तो ये समझ में आया होगा आप लोगों को। फिर देखिए नेक्स्ट, ये भी बता दिया मैंने कि 20 डिग्री लैटिट्यूड से ऊपर जाएगा तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव हो जाएगा ये। और जैसे ही ये लैंड पे पहुंचता है तो इसको क्या बोलते हैं, लैंडफॉल साइक्लोन बोलते हैं। A schematic representation of the vertical structure of a mature, ये क्या है, इसका स्ट्रक्चर है। अगर आपसे स्ट्रक्चर पूछे तो आप इस तरीके से बनाओगे तो आप जो एग्जाम में जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट है, अगर वो स्ट्रक्चर से कुछ भी चीज़ अपनी डिफाइन करते हैं तो उनका जो एग्जामिनर तो जो आंसर से चेक करता है वो क्या करता है, यार डायग्राम तो बहुत अच्छा बनाया हुआ है, है ना, तो डायग्राम अच्छा बनाया तो बंदे को प्रोसेस तो पता ही है, इसीलिए तो उसने डायग्राम बना दिया, अदरवाइज तो क्या ही कर देता, कहीं नाम लिख देता कुछ भी, तो दे दो नंबर, है ना। पढ़ने की हेडेक बहुत होती है सीट्स को, इसलिए पढ़ा नहीं जाता जल्दी से। A mature tropical cyclone is characteristics in by the strong spirally circulating wind around the center called the eye. जहाँ से स्पाइरली, जहाँ से स्पाइरली क्या होती है? विंड ऊपर जाती है। कहाँ से जाती है? जहाँ से जाती है उसको क्या कहते हैं? आई कहते हैं। किसका? किसकी आई कहते हैं? इंसान की, जानवर की, भगवान की आई, ठीक है। साइक्लोन भगवान की आई, tropical cyclone की, ठीक है। तो उसको आई कहते हैं। The diameter of the circulating system can vary between, इसका डायमीटर जो होगा कितना होगा? इतना होगा। देख लीजिए अब इसका डायमीटर कितना हो सकता है, है ना। लगती छोटी सी है, वही बात, चींटी अगर छोटी दिखती है तो क्या हुआ, वो हाथी को भी मार देती है। वही बात, छोटे सा दिख रहा है ना, लेकिन डायमीटर ही देख लो, डेढ़ सौ किलोमीटर से दो सौ किलोमीटर तक इसका डायमीटर होता है। और ये क्या रीज़न काम होता है, मैंने आपको पहले ही बता दिया। यहाँ पे एयर क्या होती है, सबसीड होती है। कौन सी एयर? वार्म एयर, ठीक है। वार्म एयर क्या होती है यहाँ पे, सबसीड होती है। फिर कहता है कि हाई रीचिंग द ट्रोपोस्फेयर, और ये जो विंड, जो ये वाटर वेपर हैं कहीं तो जाके रुकेंगे, तो कहाँ रुकेंगे? ट्रोपोस्फेयर में 50 किलोमीटर तक। ट्रोपोस्फेयर, आपको ये बात मैंने पहले ही बताती थी, जो भी क्लाइमेट के अकॉर्डिंग जो भी प्रोसेस होगी, वेदर की प्रोसेस होगी, सिर्फ ट्रोपोस्फेयर में होगी। और ये कहाँ तक, कितने किलोमीटर तक, 15 किलोमीटर ट्रोपोलेयर में पहुंचती है जब ये यहाँ आती है तो ये वाली, ठीक है। फिर यहाँ से मूव हो जाती है, डाइवर्जेंस हो जाती है। फिर कहता है the wind reaches maximum velocity in this region reaching as high as ढाई सौ, टू फिफ्टी किलोमीटर पर आवर। कितने पे पहुंचती है ये? यहाँ 250 किलोमीटर आवर से, ठीक है। विंड वेलोसिटी है ये इसकी। टोरेंटियल रेन ऑक्योर्स हियर, और क्या करती है? टोरेंटियल रेन करती है, मतलब बहुत भयंकर, जिसको हिंदी में कहते हैं मूसलाधार बारिश करती है विंड, ठीक है। ये विंड क्या करेगी? मूसलाधार बारिश करेगी, टोरेंटियल रेन करेगी। From the eye wall rain bands, और वो बैंड हो जाएंगे, रेडिएट हो जाएंगे, और क्या करेंगे? क्यूमुलस और क्यूमुलोनिम्बस क्या बनाएंगे? क्लाउड बनाएंगे। ये चीज़ मैंने आपको पहले ही समझा दी है थोड़ी सी। कहाँ से निकलेंगे, कहाँ से बैंड होंगे? आई, जो आई वॉल है, ये, ये क्या है? वॉल है आई की, इसकी वॉल्स हैं, ठीक है। फिर कहता है ये कि the diameter of the storm over the Bay of Bengal, Arabian Sea and Indian Ocean between 600 to 1200 diameter, भाई साहब डायमीटर कहाँ? इंडियन ओशन में, इंडियन ओशन में और अरेबियन सी में और बे ऑफ बंगाल में। कितना बता रहा है डायामीटर? 600 टू 1200 किलोमीटर। मतलब ये अगर ये साइक्लोन है ना तो इसका ये जो डायामीटर है ना वो कितना है? 600 टू 12 किलोमीटर। तो अब आप देख सकते हो कितना बड़ा होकर ये बनेगा साइक्लोन। फिर क्या कहता है, moves slowly about 300 to 500 kilometre per day. वाह क्या बात बोली है कि 500 किलोमीटर पर डे, ठीक है, पर डे ये मूव होती है और ये कम लगती है इनको। The cyclone creates storm surges. क्या क्रिएट करते हैं? सर्जेस क्रिएट करते हैं। ये तो स्टार्टिंग में ही भी आ गया था। सर्जेस मतलब तूफान, जो क्या, जो कॉस्ट एरिया है इन पे जो सर्ज करते हैं, इनको डुबो देते हैं, वो क्या होता है? सर्जेस होता है। फिर कहता है they inundate the coastal lowlands, और इनको क्या करता है? जल से पूरा भर देता है। सर्जेस जब होता है यहाँ पे। The storm patters out on the land, और यहाँ पे जैसे ही लैंड पे आता है तो इसका क्या हो जाता है? खात्मा हो जाता है। तो मेरे ख्याल से ट्रॉपिकल और एक्स्ट्रा tropical cyclone समझाने में मैंने कोई कसर नहीं छोड़ी है। अगर आप एक बार नहीं समझ में आना तो वीडियो को रिवाइज करके देखिए, आपको पक्का समझ में आएगा। तो thank you for watching. Share करें अपने फ्रेंड्स को जो ज्योग्राफी पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं और जो तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ें पूछी जा सकती है कि साइक्लोन के सेंटर को जहाँ से साइक्लोन उठता है उस सेंटर को क्या कहते हैं? आई कहते हैं। और जहाँ से विंड मूव होती है, जब एयर वाटर वेपर जहाँ से मूव, जैसे एयर तो होती है, है ना, उसके अंदर जब तक मोशन नहीं होता तब तक वो विंड नहीं होती। जैसे ये यहाँ से चलती है ना, कि स्पीड क्या होती है इनकी, 250 किलोमीटर होती है। पहले तो वाटर वेपर होते हैं इनके अंदर, जैसे जैसे ऊपर जाते हैं इनकी स्पीड बढ़ती जाती है, तब ये एयर विंड कहना कहलाने लग जाती है। ठीक है, तो आई बात समझ में आप लोगों को आ गई होगी, है ना। और अब थोड़ा सा रहा है वो और देख लेंगे, thunderstorm and tornadoes. Thanks for watching, bye bye.